और आज किस वीडियो में हम आपके साथ सेर करने वाले हैं The Power of Your Subconscious Mind बुक की समरी को जिसे कि डोक्टर जोसेफ मर्फी ने लिखा है इस बुक में डोक्टर जोसेफ मर्फी बताते हैं कि अगर हम सही तरीके से प्रेयर्स करें उसे भी फोलो नहीं करती हैं इसलिए हमारी प्रेयर्स काम नहीं करती हैं आपकी प्रेयर्स आपके अंदर के विश्वास पर आपको जवाब देती हैं आपकी प्रेयर्स आपकी mental picture और mental thoughts को respond करती हैं आपकी इच्छा एक प्रेयर है दोस्तों अगर आप subconscious mind की power को जान ले तो आपकी life में magic होगा और ये magic किसी की भी life में हो सकता है दोस्तों अगर हम ये समझ ले कि हमारा subconscious mind यानि कि हमारा आउच एतन मन कैसे काम करता है तो हमारे subconscious mind के अंदर इतनी power है जितनी कि हम सपने में भी नहीं सोच सकते कि आपके मन में कभी है सवाल आए है कि क्यों कोई इंसान successful होता है और क्यों कोई इंसान unsuccessful होता है क्यों कोई इंसान बहुत ज़्यादा अमीर होता है जबकि बहुत ज़्यादा लोग बहुत ज़्यादा गरीब होते है क्यों कोई इंसान healthy होता है और क्यों कोई रहती हमेशा विमार रहता है अगर आपके मन में भी यह सब्सक्राइब आए है तो इस वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा स्पेसल होने वाली है तो इस वीडियो को आप लास तक जरूर देखिए और अगर आप में अभी तक हमारे इस यूटीब चैनल को स अगर आते रहेंगे तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज के हमारे इस वीडियो समरी को जिसका नाम है जिसे लिखाए जोसेफ मरकी ने और इस बुक में टोटल 20 चैप्टर्स हैं दोस्तों और वन बाई वन हम आपको इनके बारें बताएंगे तो चलिए दोस्तों सुर आपको बैस अपने मन के आँखों करके देखना होगा करें लोग अपनी असीम सक्तियों के बारे में नहीं जान पाते क्योंकि उन्होंने कभी भी उसे अपने अंदर खोशने की कोशिस नहीं कियोती दोस्तों आपको पता ही होगा अगर हम किसी आईरन रोड को इस पावर छीन लेते हैं तो है इतना वेट नहीं उठा पाती ऐसा क्यों होता है दोस्तों और ऐसा ही हमारी रियल लाइफ में होता है मेंगनेटिक लोग बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं वे मानते हैं कि नहीं सफल होने और जीतने के लिए पैदा हुए हैं दोस्तों मेंगनेटिक परसन बनाना चाहते हैं तो आपको इतिहास के सबसे बड़े रहसे को जान करके उसे अपलाई करना होगा दोस्तों और वह सकती साली रहसे है आपका सबकॉंचेस माइड इतना ज़्यादा पावरफुल है कि अगर हम उसके अंदर अपने दिल और दिमाग में बिठा ले कि मुझे दुनिया का सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल और अमीर अंसान बनना है तो आपका सबकॉंचेस माइड आपके लिए रास्ते बनाना सूर कर देगा अब सवाल यह उड़ता है दोस्तों कि सबकॉंचेस माइड आखिर क्या है सबकॉंचेस माइड हमारी अ subconscious mind हमें जिन्दा रख सकता है तो वो आपके मन में ठान ली गई च्छाओं को भी पूरा कर सकता है दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने गोल्स को decide करना होगा वे गोल्स कुछ भी हो सकते हैं जैसे दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेस्मेन परना या फिर शबसे सक्सेस्फूल इंसान परना दोस्तों इसके लिए आपको अपने मैसेज को अपनी सब कॉझेस माइंड में भीजने की सही टेकनिक को सीखना होगा जिसके बाद आपको इसे पाने के लिए महनत नहीं करनी पड़ेगी, बलकि आपका सब कोंसेस माइन, आपको इसे पूरा करवाने के लिए आवश्य कदम उठाने में आपकी हेल्प करेंगा दोस्तों क्योंकि आपका सब कोंसेस माइन आपकी बोड़ी कंट्रोल करते हैं और वो आपके actions को भी control कर सकते हैं इसलिए आपका subconscious mind आपसे वो काम करवाएगा जो आपको आपकी goals को पाने के लिए करने चाहिए आपने एकसर सुना होगा कि बहुत से लोग कहते हैं कि हमें अपने मन के आवाज को सुना चाहिए मन के आवाज से उनका मतलब है कि अपने subconscious mind की आवाज को सुना और उसे अपना दोस्त बना लेना और दुनिया के सबसे अमीर वैक्ती सबसे खुष इंसान सबसे healthy person जो भी आप चाहिए वो बन जाना कि आपको ये बात अजीब नहीं लगती दोस्तों कि क्यों कुछ लोग बहुँ जादा successful होते हैं और बाकी सब भी अगर आप इस वीडियो को last तक देखेंगे तो हम आपको promise करते हैं कि आप अपने subconscious mind को control करने में माश्रब बन जाएंगे अब आप imagine किजिए कि जो भी goals आप किसी paper पर लिखोंगे वो आप अपने subconscious mind की power की help से पूरा कर सकते हैं आप अपने subconscious mind की power का use करके कोई भी exam टोप कर सकते हैं किसी भी बड़ी से बड़ी company को successful बना सकते हैं दोस्तों subconscious mind हमारे focus और productivity दोनों को बढ़ा देता है हमारे brain के दो हिस्से होते हैं conscious mind और दूसरा होता है जो की understanding पर काम करता है आपका इस पर fully control होता है दोस्तों जबकि आपका सब conscious mind आपकी सभी अनेचे किरिया यानि कि जो actions आप भी ना सोचे समझे लेते हैं जैसे कि सांस लेना दिल का धड़कना पल के जबकना आदी को control करते हैं conscious mind के पास हमारे mind की गिए 10% power होती है जबकि सब conscious mind के हमारे mind की 90% power होती है और यही पर लोग गल्ती करते हैं जो लोग अपनी life केरिय desem में खुश होते हैं वह अपने brain को 100% power यानि की वह अपने conscious और सब conscious दोनों की power का यूज करते हैं जबकि जो लोग अपनी लाइफ के अंदर अंससेस्पुल होते हैं वो कि अपने conscious mind के सक्तियों का उप्योग करते हैं जिस परकास से हमें चलने के लिए दोनों पाव की जुरूत होती है दोस्तों उसी परकास से हमें अपनी life में मन चाहा परणाम पाने के लिए हमें अपने mind के conscious and subconscious दोनों की power का यूज करना होगा आपका brain विश्वास के सिधान पर काम करता है दोस्तों विश्वास करें कि आप जो भी पाना चाहते हैं वो आप एक दिन जुरूर पा लेंगे तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस book के दूसरे चैप्टर के बारे में जो है how your mind work यानि कि आपका दिमाग कैसे काम करता है हमारा conscious mind हमारी five senses यानि कि आँख, कान, नाख, मू, तबचा और जीब इन सभी इस information ले करके और उन चीजों को experience करके decision लेता है पर हमारा subconscious mind कोई decision लही लेता वो बस conscious mind के past beliefs, actions और अनुभव के अधार पर काम करता है दोस्तों हमारा subconscious mind हमारे past के experiences को has a data base यूज़ करता है दोस्तों जैसे ही company आगे हम बात करते हैं the power of suggestion के बारे में आपका subconscious mind बहुत ज़्यादा sensitive होता है अगर उसे suggestion यानि कि सुझाव दिया जाए तो आप इसे इस तरह से समझ सकते हैं अगर subconscious mind बहुत बढ़ी सी पर दोस्तों तो आपका conscious mind उसका captain है जो उसे order देता है कि कहा जाना है, कब जाना और कैसे जाना है आपका conscious mind सभी गलत information को logic और reasoning से filter कर देता है और उसके बाद वही information हमारा subconscious mind तक पहुंचाता है एक बार की बात है दोस्तों एक उरत बहुत अच्छी opera singer थी उसे opera production में एक बहुत important audition के लिए जाना था लेकिन वो उरत stage पर जाने से घबराती थी क्योंकि वह कई बार audition देने से पहले फैल हो चुकी थी तो उसने खुद को positive auto suggestion देना सुरू कर दिया उसने money man कहा that I am the best opera singer in the world और मैं अपना audition दे रही हूँ और सभी judges मुझे दे करके तालिया बजा रहे हैं दोस्तों conscious mind आपसे कभी भी सवाल नहीं करते हैं और उसके पास आपके सभी questions के जवाब भी होते हैं दोस्तों आप जो भी daily सोचते हैं दोस्तों उसका new pattern आपके subconscious mind में store होता रहते हैं और आपका mind उसका use as a data base करता है इसलिए आप कोई भी नहीं आदत इतनी असानी से नहीं लगा पाते आप next year successful लोगों को कहते हुए सुना होगा कि आपको सुने से पहले अपने goals के बारे में सोचना चाहिए कि वो आपको मिल चुके हैं और आपके goals मिलने के बाद आपकी life कैसी होगी आपको उसके बारे में सोचना चाहिए जब आप अपने mind वे positive thoughts लाते हैं तो ये आपके सब conscious mind में बैट जाएंगे दोस्तों और आपका सब conscious mind धीरे धीरे उनको पाने के लिए आपको रास्ता दिखाता रहेगा एक बात हमेशा याद रखे दोस्तों कि कोई भी चीज दो बार बनती है पहले आपके mind में और दूसरा reality में तो आपको जैसे भी life चाहिए उसकी कलपना को अपने mind के data base तक पहुँचाना आपकी जिम्मेवारी हैं दोस्तों और फिर आप धीरे धीरे उसे पालेंगे तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे तीसरे चैप्टर के बारे में the miracle working power of your subconscious mind यानि कि आपके आउचेतन मन की सकते हैं हमारा subconscious mind हमारे लिए बहुत से चमतकार कर सकता है दोस्तों हम सुभा से लेकर स्याम तक दिन भर काम करते हैं और रात को आने के बास सो जाते हैं लेकिन कि आपका subconscious mind सो जाते हैं बिलकुल भी नहीं द करते हैं दोस्तों हमारा दिल धड़ा करके हमें जिन्दा रखते हैं हम हमारे subconscious mind को हमारी आत्मा समझ सकते हैं दोस्तों यहां पर हम आपको एक simple सारीगे life example देते हैं हम समने लोगों को hypnotize करने के बारे में तो सुना ही होगा वो कैसे इसी को भी असाने से hypnotize कर लेते हैं क्या आप जानते हैं कि expert हमारे brain के subconscious land को control करके हमें सफल समर्द और विदवान वैक्तिप बना सकते हैं दोस्तों , आगे हम जानेंगे कि क्या हमारा सब conscious mind हमारे सभी विमारिया को दूर कर सकता है हाँ हमारा सब conscious mind हमारे सभी विमारिया को बिल्कुल ठीक कर सकता है दोस्तों रिसेंटल एक रिपोर्ट के मताबिक वर्ल्ड के बैस्ट डोक्टर्स और एडवांस treatment फाइल हो गये थी फिर भी यह miracle possible हुआ लेकिन वो miracle recovery क्या थी एक बार एक वैक्ति था जो कि plane crash के दुरान पूरी तरह से घायल हो गया था उसकी लगबग सभी हडिया तोड़ चुकी थी डोक्टर्स का मानना था कि अब वो जीवित नहीं बच पाएगा सभी डोक्टर्स ने उसके ठीक होने के उमीद छोड़ दी थी लेकिन उस वैक्ति नहीं मत नहीं हा रही और खुद को बार बार याद दिलाता रहा कि वो new year तक completely ठीक हो जाएगा और अपनी family के साथ new year celebrate करेगा उस आदमी ने किसी की भी बात नहीं माली बलकि वो दिन रात बस एक ही थोट के बारे में सोचता रहा कि वो new year तक ठीक हो जाएगा और अपनी family के साथ enjoy करेगा वो आठ महीनों तक लगातार यही थोट अपने mind में सोचता रहा और इसे अपने subconscious mind में बिठा लिया और वो new year तक पूरी तरह से ठीक हो गया दोस्तों एक ऐसा वेक्ति जिसकी लगबग 103 हडिया तूट चुकी थी वो पूरी तरह से ठीक हो गया था यह हमारे subconscious mind की power इस स्टोरे से हम सीख सकते हैं कि कैसे हम अपने अपनी लाइफ में अपने subconscious mind की power का यूज कर सकते हैं अब हम जानेंगे कैसे हम अपने subconscious mind तक अपना मन चाहा message पहुंचा सकते हैं और अपने brain को success के लिए train कर सकते हैं दोस्तों आपने अक्सर ये सुना होगा कि किसी भी powerful चीज की कोई न कोई कमजोरी होती है अगर हम वो जान ले तो हम computer hacking की तरह अपने mind को भी hack कर सकते हैं दोस्तों और अपने लाइफ में अपना मन चाहा पर नाम पा सकते हैं इसके लिए आपको अपने subconscious mind को रात को सुने से पहले और सुबर उठने के बाद program करना होगा रात को सुने से पहले और सुबर उठने के बाद आपके mind के साथ IJECT क्या होता है दोस्तों जिससे आपका message directly आपके subconscious mind टक पहुंच जाता है जब भी आप सोने से के लिए जाते हैं तो उससे पहले के 5-6 मिनिट आपके लिए बहुँ ज़्यादा इंपोटेंट होती है क्योंकि तब हमारा सब कोजेस माइन लगब 95-96 यानि की 95% एक्टिविट होता है और दिन के समय यह केवल 75% यानि की 75% एक्टिव होता है इसलिए हमें अपना ब्रेन बस लास्ट के 5-6 मिनिट के अंदर ही प्रोग्राम करना पड़ता है दोस्तों जिससे आप कुछ भी कंट्रोल कर सकते हैं इसके लिए आपको अपने मैसेज या फिर गोल्स को एक प्लेन पेपर पर लिखना होगा दोस्तों उसके बाद उसे बार बार देखें और आखे बंद करके उसके बारे में सोचें और करपनाओं में इमेजन कीजिए कि आप उन गोल्स को पूरा कर रहे हैं या फिर आप उसकी एक ओडियो भी बना सकते हैं उसकी audio को आप अपने phone में record करके उसे बार बार सुने और ये सब करने से पहले आप 12 से 15 बार deep breath ले और अपनी breath पर focus कीजिए दोस्तो जिससे आपका mind शान्त हो जाएगा और आप relax feel करेंगे और आपको mean आने भी शुरू हो जाएगी दोस्तो तब ही आपका अपनी record की गई audio को सुनना है और अपने ghost को पूरा करते हुए imagine करना है आपको और इसे आप तब तक दुराएए जब तक कि आप सुन नहीं जाते अगली सुबह आप देखेंगे दोस्तों कि आपने जो message कल रात को अपने mind को दिया था वो आपके mind में दिन भर घूम रहा है और आपके सामने उसको पूरा करने के कही सारे रास्ते आए हैं जिन पर चल करके आप goals को achieve कर सकेंगे दोस्तों अब बहुत से लोग यहां पर सवाल करते हैं कि क्या visualization करना जुरूरी है तो इसका अंसर बढ़ा simple है दोस्तों हावारा subconscious mind emotions पर अधारित है ना कि logic पर यह reality और कलपनाओं में difference करना नहीं जानता यह काम हमारे subconscious mind का है जो चीजों को logic और proof के अधार पर accept करता है दोस्तों लेकिन subconscious mind हमसे कभी भी question नहीं करता यह हमारी thought पर believe करता है दोस्तों जिसकी वजह से हम उन goals को achieve करने के लिए subconsciously act करना शुरू कर देते हैं हमारा subconscious mind एक blank page की तरह होता है दोस्तों जहां पर आप कुछ भी लिख सकते हैं और जो आप लिखेंगे वो आप अपनी life में पूरा करता हुआ देखेंगे तो इसलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस बुक के फोर्थ चैप्टर के बारे में जो है mental healing in ancient time यानि कि और चेतन मन की help से प्राचन काल में मांसिक उपचार कैसे किये जाते थी प्राचन काल के लोग कैसे mental healing करते थी और बहुत जल्दी ठीक हो जाते थी इसके लिए ओ थ्री स्टेप formula यूज करते हैं दोस्तों और ओ थ्री स्टेप formula है ask, believe and receive यानि कि मांगो जो आप मांगना चाहते हों और विश्वास करो कि वो आपको मिल चुका है और आप उसे पास चुके हैं दोस्तों और आने वाले समय में वो चीज आपके पास रहेगी आप सोच रहे होंगे कि ये कहना कितना सिंपल है कि मांगो जो तुम्हें चाहिए और विश्वास करो कि वो तुम्हें मिल चुका है और वो हमेशा आपके साथ रहेगा हमने आपको प्लेन क्रेस में हुए घायल वैक्ति के बड़े में बताया था दोस्तों कि वो किस तरह से मौत के मुह में से बाहर आया था ठीक उसी परकार इस थ्री स्टेफ फोर्मुले में आपको अपने विजुलाइजेशन पावर का उप्योग करना है आपको एक थोट पर फोकस कर उसे अपने सब कौनसे स्माइड टक पहुचाना होगा दोस्तों और अपने थोट को अपने सब कौनसे स्माइड में पहुचाने का तरीका आपने पिछले स्टेफ में सीख लिया है इस तरह से answer time में लोग 3 step formula का use करते हैं तो उसलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस book के 5th chapter के बारे में जो है mental healing in modern time आधुनिक यूग में मानसिक उपचार सब conscious mind के health से हम कैसे कर सकते हैं वह कौन सी चीज है दोस्तों जो उपचार करती है यह उपचारक सकती हर वैक्ति के सब conscious mind में निवास करती है वो सभी रोगियों के बदले हुए मानसिक नजरिये से active हो सकती है दोस्तों आज सब किसी भी ८्रीज को ठीक नहीं किया है दोक्टर सिर्फ मरीज के मानसिक और रोध अठां करके परभावी परिवर्तन लाता है ताकि उपचारक सिधान से के लिये हो जाए और रोगी दोबारा स्वस्त हो सकी एक बार की बात है दोस्तों एक औरत brain tumor से पीड़ी थी और वह मरना नहीं चाहती थी, इसलिए उसने प्रेयर की, कि मैं जहां भी हूँ, मेरी मां की सारी दुआई मेरे साथ है, मेरी मां मेरे साथ है, और जब तक मेरी मां मेरे साथ है, मैं कभी भी बिमार नहीं पड़ सकती, जैसी उस ओरत की बोड़ी थी दोस्तों, वो उसके विच पर फोकस किया और अपने सब कॉंसेस माइंड की हैल्प से कुछी टाइम में वह उरत पूरी तरह से ठीक हो गई और ऐसे ठीक हुई दोस्तों मानों कि वह पहले कभी बिमार नहीं थी तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं सिक्स चैप्टर के बारे में जो है प्रैक्टि यह सब तरीके सीखने पड़ते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्राथनाओं का जवाब मिले तो आपको सही टेक्निक और वीधियों से सुरुवात करनी होगी प्राथना का जवाब वैग्यानिक तरीकों से मिलता है दोस्तों कुछ भी संयोग से नहीं होता आपकी प्र सबकॉंसियस माइंड के पास भेज देगा और आप अपने कोंसियस माइंड में जितनी बार वो रिपीट करेंगे उतनी जल्दे वह आपके सबकॉंसियस माइंड में पहुंच आएगी जैसे कि मैं सफल वैक्ती हूं और मैं सवस्त इंसान हूं जो भी आप चाहते हैं उसे पार बार अपने मन में रिपीट कीजी दोस्तों, तो एक टाइम ऐसा आएगा दोस्तों जब आपका conscious mind आपके subconscious mind का धकन खोल देगा और वो information आपके subconscious mind में डिरेक्टली चली जाएगी और आप उस तरीके से एक्ट करना सुरू कर देंगे और उसके बाद आप जो भी चाहते है वो आप अपनी life में होता हुआ देखेंगे, अब हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, विजुलाइजिसन के best technique के बारे में इसके लिए आपको सबसे पहले अपने mind को शान्त करने के लिए एकांत में बैठना होगा और आपको दस से बारा बार deep breath करके अपनी focus power को अपने goals पर ले करके जाना होगा आपको अपने goals को वैसे ही देखना होगा जैसे कि वो reality में पूरा होने पर दिखते हैं आपको उस पल के बारे में सोचना होगा जब आप अपना मन चाहा पर नाम पा लेंगे इसको समझाने के लिए हम आपसे एक real life example सेर करते हैं जिसे आप इसे असाने से समझ पाएंगे आप सभी में निकोला टैसला के बारे में तो सुना ही होगा उनके बारे में कहा जाता है कि वो कोई भी इन्वैंसन करने से पहले उसके बारे में completely visualization करते थे वो एक एक detail को 3D rotate करने के बाद अपने mind में देखते थे और फिर उन सभी details को paper पर उतार देते थे और इसी visualization के टेकनिका यूज करके उन्होंने सेकड़ो इन्वैंसन के दोस्तों और उसी तरह से आपको भी एकदम clear visualization करना है आगे हम बात करते हैं mental movie method के बारे में एक कहवत है दोस्तों कि एक picture यानि के एक तस्वीर हजारों सब्दों के बराबर होती है और आपका mind pictures में सोचता है दोस्तों आप जिस तरह से act करेंगे आप उसी तरह के बन जाएंगे दोस्तों mental movie method का यूज करने सबसे ज़्यादा sales के दुनिया में होता है चलिए समस्ते हैं कि ये कैसे होता है दोस्तों इसके लिए हमें अपने मन में खुद को satisfy करना होगा और ये सोचना होगा कि आपने जो product और service का price रखा है वोई आपके consumer के लिए सबसे best है अगर आप ऐसे सोचेंगे तो आपका mind relax हो जाएगा और आप अपने सारी energy को अपनी sales करने में लगाएगे आप खुद को sales करता हुआ imagine केजे दोस्तों आप खुद को customer को satisfy करता हुए देखे आपके पास बहुत सारे customer आ रहे हैं और आप अपनी company के सबसे best salesman बन चुके हैं इसके लिए आप इस universe को thanks करके gratitude की भावन रखे क्योंकि जो इस universe को जो भी उसके पास है उसके लिए thanks कहता है तो universe उसको और भी ज़्यादा provide करवाता है दोस्तों और जो ऐसा नहीं करते हैं उनसे सभी चीजे छीन ली जाती हैं इसलिए अपने अंदर हमेशा gratitude की भावना रखे अब आप thanks कहें और इसे universe पर छोड़ दीजिए और रात भर आपने जो visualize किया है वो आपके subconscious mind में revise होता रहेगा तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस book के 7th chapter के बारे में जो है the tendency of subconscious is life-ward हम जो life जीते हैं वो बस 10% होती है दोस्तों बागी की 90% life के बारे में हमें कुछ पता ही नहीं होता हमने एकसर ये बात notice की है कि हम अपने आप से कई बार मन ही मन बात करते रहते हैं जिसके कार्ण हम केवल अपने inner world पर ही फोकस कर पाते हैं तो क्या हम कभी outer world की life जी ही नहीं पाए दोस्तों साइद इसका जवाब है नहीं क्योंकि हम हमेशा अपने दिमाग में फस कर रह जाते हैं और फिर हम खुर से कहते हैं कि हमारी life ही खराब है लेकिन ऐसा नहीं है जब आपका फोकस inner world पर होगा तो आप inner feelings को महसूस करते हैं और जब आपका फोकस outer world पर होता है तो आप outer world की beauty को देख पाएंगे दोस्तों चलिए हम इसे एक example से समझते हैं एक वैक्तिको टीबी यानि की tuber calosis था और उसने अपनी इस बिमारी को बस केवली इस affirmation के जरिये ठीक कर दिया था वो affirmation थी कि मैं अपने आम में perfect हूँ पर powerful हूँ और खुस और complete हूँ और इस आदमी के लिए यह affirmation बहुत ही powerful साबित हूई और वो बिल्कुल ठीक हो गया तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं 8th chapter के बारे में जो है how to get the result you want यानि कि अपने subconscious mind की help से आप जो भी चाते हैं वो result कैसे पाई हमें जो लाइफ में चाहिए वो कैसे पाई imagine कीजे कि आप एक टैक्सी में बैठे हैं दोस्तों और आप बार बार टैक्सी ड्राइवर को direction change करने के लिए कह रही है आपकी बातों से टैक्सी ड्राइवर confuse हो जाता है जिसके कारण वो आपको आपकी मंजिल तक जान नहीं पाता क्योंकि आपको clear ही नहीं है कि आपको जाना खाए Dr. Joseph Murphy बताते हैं कि आपको life के अंदर जो भी चाहिए उसके लिए आपको specific होना पड़ेगा आपको अपने goals को पूरा करते हुए imagine करना पड़ेगा और आपको ऐसा regularly करना चाहिए क्योंकि discipline से ही आप continuously action लेंगे और hedge पर Bible जो लोग इस दुनिया में जनम लेते हैं अगर वो अपने conscious और subconscious mind की power का use करें तो वो कुछ भी कर सकते हैं दोस्तों तो अच्छलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस book के 9th chapter के बारे में How to use the power of your subconscious mind for wealth यानि की दोलत पाने के लिए अपने subconscious mind की power का use कैसे करें आप अमीर बस ये कहकर नहीं बन सकते कि मैं अमीर हूं I am the richest person in the world आप जब भी ये affirmation बोलते हैं तो आपका ध्यान अमीर बनने पर जाता है दोस्तों और आप wealth को attract करने के लिए conscious हो जाते हैं और ये affirmation आपके mind में new ideas बनाती है दोस्तों इसी से आपको new business ideas और business plan आते हैं दोस्तों जो आपका अमीर बनने में है आपकी help करेंगे अब हम जानेंगे कि क्यों आपके affirmation फैल हो जाते हैं अधर कहते हैं कि जब भी हम खुझ से कहते हैं कि मैं सबसे अमीर इनसान हूं तो ऐसा लगता है कि हो खुझ से जूट बोल रहे हैं और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपका conscious mind के बीच में जबरदस्त लड़ाई शुरू हो जाते हैं इसलिए आप डेले खुझ से ये कहें कि मैं हर रोज अपने काम को अच्छे तरीके से करता हूं और दिन पर दिन मेरा काम और अच्छा होता जा रहा है इसलिए मैं अमीर बनता जा रहा हूं अगर आप इस affirmation का यूज करेंगे तो आपका mind इसे accept कर लेगा और आप जितना focus, wealth, success और positive चीजों पर रखोगे उतनी अच्छे चीज़े आपकी life में attract होती रहेंगी आप इस दर्ती पर इसलिए पैदा हुए हैं दोस्तों ताकि आप खुश रह सके और सभी खुशियां औ हमारे parents हमें कहते थे कि बेटा पैसो के लिए मडर हो जाता है और पैसे सभी बुराईयों की जड़ है लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं दोस्तों पैसो से आप अच्छे काम भी कर सकते हैं और बुरे काम भी वो आप पर depend करता है कि पैसो को प्योग आप अच्छे काम के लिए अच्छे करते हैं या फिर बुरे कामों के लिए मैं आपको एक इग्जामपल से समझता हूं … चाकू का इस्तमाल किया है अब आप सोत रहेंगे कि यह क्या स्वाल है कुछ लोग चाकू का इस्तमाल खाना बनाने के लिए करते हैं वहीं दूसरी और कुछ लोग चाकू का इस्तमाल लोगों का गला काटने के लिए भी करते हैं दोस्तों इसमें चाकू को कोई दोस्त नहीं है वो तो नूटरल है दोस्तों उसी प्रकास से हम पैसों के उप्योग करने के ढंग से पैसों को अच्छा है बुरा बताते हैं इसलिए पैसा ना तो अच्छा है और ना ही बुरा यह निर्भड करता है कि आप उस पैसे का उप्योग किस तरह से गाते हैं दोस्तों तो को इंप्रूव करने में पैसा इन्वेस्ट नहीं करते इसलिए उनकी इंकम फिक्स होती है दोस्तों इसलिए उनको एक्च्वल वैल्ट कभी भी नहीं मिल पाती तो इसलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस बुक के 11 चैप्टर के बारे में जो है यूर सब कॉंसियस माइं है जे पार्टर्नर इन्वेस्स। यानि कि आप अपनी लाइफ के अंदर अपने सब कॉंसियस माइंड के अद्भू सक्षक्टियों का उप्योग अपनी सफलता में कैसे कर सकते हैं अपनी life में सकसेश होना हम अपने सुकी शांत और प्याज से भली life को जीने में हेल्प करता है हम हर दिन उस साथ से उटते हैं और उनन चीजों का सुक्रिया करते हैं जो हमारे पास है हमारे पास हमारा खूद का fit और fine शरीर है हर सुभा उटते हैं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं दोस्तों जो शाम को सोते तो हैं मगर वापिस कभी नहीं उट पाते सोचो कि आप कितने लगी हैं जो आप अभी तक जीवित हैं इसलिए आपको अपनी लाइफ के हर एक पल को पूरी जिन्दा दली से जीना चाहिए और आप ऐसा अपने सब कौंसेस माइड को पार्टनर बना करके कर सकते हैं यहां पर ओधर जोसेफ मर्फी बताते हैं तीन स्टेप्स के बारे में जिनसे आप अपनी लाइफ में सक्सेस्फिल बन सकते हैं तो पहला स्टेप है आपको वो काम करना चाहिए जिससे आप प्यार करते हैं जिसको करना आपको पसंद है और आपको करते रहने से कभी भी ठकान महसूस नहीं होती है और दूसरे स्टेब में डॉक्टर जोशिफ मर्फी बताते हैं कि मास्टरी वन फिल्ड यानि किसी भी एक फिल्ड में मास्टरी आपको हासिल करने चाहिए जिसे कि आप लोगों की हेल्प कर पाएं आप जितने ज़्यादा लोगों को सर्व करेंगे आपकी सक्सेस के चांसिज उतने ही ज़्यादा बढ़ जाएंगे और तीसरे step में बताते हैं, आप केवल अपने success के बारे में ना सोचे, आपको अपने साथ साथ औरो के को भी successful बनाना होगा आप कभी भी अकेले आगे नहीं बढ़ सकते दोस्तों, आपकी success लोगों की life में value add करने वाली होने चाहिए ये समाज और सोसाइटी के प्रोब्लम को सोल करने वाली होने चाहिए दोस्तों ओथर एक स्टोरी बताते हैं एक 12-18 साल का एक नोजवान मेरे पास आया उसमें मुझे बताया कि जो भी वो काम करता है वो उसमें फैल हो जाता है वो खुद को स्टूपिड मानता था और वो अपना स्कूल भी छोड़ना चाहता था क्योंकि उसे लगता था कि अगर उसमें ऐसा नहीं किया तो स्कूल वाले उसे निकाल देंगे ओथर कहते हैं कि उससे मिलने के बाद उसने उस बच्चे में एक खास बात देखी कि उसका एटिटूड खुद को लेकर के नेगेटिव है वो खुद को सबसे कम समझता है और इसलिए उसको लगने लगा कि सब बच्चे उससे होश्यार है ओथर ने उसे उसके सबकॉंशेस माइंड की पावर को यूज करके पढ़ाई में अच्छा बनना सिखाया ओथर ने उसको एक अफरमेशन बताई जिसे कि उसको रास को सुने से पहले उस बच्चने के बाद खुद को बोलना था और उसे बार बार उसे मन में धुराना था और वो अफरमेशन थी मेरा सबकॉंशेस माइंड बहुत ही अनोखी सक्तियों से भरा हुआ है और मेरा सबकॉंशेस माइंड मेरी मेमोरी का स्टोर हाउस है मैं जो भी पढ़ता हूँ या फिस सुनता हूँ मुझे सब याद रहता है मेरे पास perfect memory है अगर मैं चाहूं तो इसे इस्तमाल कर सकता हूं मेरे सब conscious mind के नोखी power मुझे exam के लिए त्यार कर रही है मुझे मेरे teacher बहुत प्यार करते है और मैं अपने school का टोपर हूं उसने ये affirmation बार बार दो रही कुछ टाइम बाद उस बच्चे का message author के पास आया जिसमें लिखा था थैंक्यू सो मच डोक्टर जोसेफ मर्फी अभी मैं कलास में टोप करता हूं सभी मुझे पसंद करते हैं और मुझे प्यार भी करते हैं तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस बुक के नेश चैप्टर के बारे में जो है How Scientist Use Subconscious Mind यनि कि Scientist Subconscious Mind की पावर का यूज कैसे करते हैं हम सभी ने chemistry में benzen के chemical structure के बारे में तो पढ़ा ही होगा पर क्या आपको benzen के chemical structure के discovery के बारे में पता है एक chemist से जो कि भूट टाइम से benzen का structure समझने की कोशिस कर रहे थे पर वो इसके structure को समझ नहीं पा रहे थे दोस्तों लेकिन उन्हें Subconscious Mind के बारे में बहुत अच्छा knowledge था तो उन्होंने अपना message अपने Subconscious Mind में डालना सुरू कर दिया कि उन्हें बेंजन का chemical structure मिल चुका है और सभी chemist उन्हें कोमरेचुलेट कर रहे हैं फिर एक दिन जब बस में सफर कर रहे थे तो उन्हें एक symbol दिखाई दिया जो खुद की पूछ को खा रहा था तो उन्हें समझ आया कि हम अगर chemical bone में भी chemical bone में भी एक ऐसा cyclic ring बना दे तो benzen structure बन जाएगा उसके बाद benzen ring के discovery हुई अब आप समझ गए होंगे कि आपका subconscious mind कितना ज़्यादा powerful है यह आपको health, wealth, नाम, शौरत जो भी आप चाहते हैं वो आपको दिला सकता है दोस्तों बस आपको इसे use करने की सही technique पता होनी चाहिए जो आप इस वीडियो को अभी तक देख करके सीख रहे हैं दोस्तों तो इस वीडियो को आप last तक जुरू देखिए क्योंकि इसमें बहुत से ऐसे राज अभी भी खुलने बाकी हैं जो आपकी life को पूरी तरह से change कर सकते हैं दोस्तों तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे next chapter के बारे में your subconscious mind and the wonder of your sleep हम सभी एक दिन के अंदर लग बग 6-8 घंटे के नीद लेते हैं और ideally 8 घंटे के नीद हमारे लिए perfect मानी जाती हैं जो हमारी life को one third होती है हमारी physical body पर हमारा subconscious mind उसके targeted organs सभी रात भर काम करते रहते हैं रात को हमारा subconscious mind बहुत जल्दी किसी भी भी मारी को ठीक कर सकता है क्योंकि हमारा conscious mind उसमें कोई अडचन नहीं पैदा करता सुभह से रात तक हमारा conscious mind कामों में लगा रहता है और हमारे mind में दिन भर में लग भग 60,000 थोट आते हैं और यही थोट बहुत सारे emotions को पैदा करते हैं हमें ये बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि हमारी हर रोज की habitual thinking हमारा future बनाती है तो हमें positive सोचना चाहिए और positive चीज़ों के बारे में बात करनी चाहिए दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना कि जो हम सोचते हैं वही हमारी life बन जाती है दोस्तों तो हमें हमेशा positive चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इस book के next chapter के बारे में जो है your subconscious mind and marital problems याद कि आप अपने subconscious mind की power का यूज करके अपने विवाहिक जीवन में आने वाले समझाओं से कैसे बस सकते हैं दोस्तों सबकोंसियस mind की power से हम अपनी life में perfect life partner को भी attract कर सकते हैं अगर हमने गलत इंसान से साधी कर ली दोस्तों तो हमारे लिए ये सबसे बड़ी गलती हो सकती है दोस्तों क्या आप चाहते हैं क्या आपकी life में प्यार हो क्या आप चाहते हैं कि आपका जीवन साथी आपकी सभी problems को समझे और आप दोनों मिल करके सभी problems को soul करे आज कल के modern time के अंदर break up और तलाग जैसी बाते बहुत जादा आम हो गई हैं सबसे पहले आपको ये clear होना चाहिए कि exactly आपको कैसा partner चाहिए उसमें क्या क्या qualities होनी चाहिए तब ही आप अपनी dream partner को attack कर पाएंगे और जैसे ही आपको ये clarity मिलेंगी अब आप अपने सब conscious mind की power को यूज कर सकते हैं दोस्तों तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे next chapter के बारे में जो है your subconscious mind and your happiness तो आपके जो भी चल रहे होते हैं तब आपके दिमाग में जो भी चल रहा होता है आप वैसे ही फील करने लग जाते हैं दोस्तों अगर आप अपने बोडिश रख लिया फिर फेस को खुब सूरत नहीं मानते तो आप दुखी हो जाएंगे दोस्तों क्योंकि आपका फोकस सिरफ उन चीजों पर है जो कि आपके अंदर बुरी है इसलिए आपना फोकस उन चीजों पर कर ले जो आपके अंदर अच्छी हैं तो आप हमेशा अच्छा फिल करेंगे और आप इन्ही बातों को ध्यान में रख करके अपनी लाइफ के अंदर खुसी और हैपिनेस को भी एट्रेक्ट कर सकते हैं दोस्तों अगर आप सोचेंगे कि आप बहु जादा खुस हैं तो आप अपने जैसे लोगों को ही अपनी तरफ एट्रेक्ट करेंगे और जब आप उन लोगों से मिलेंगे जो वास्तव में खुस हैं तो आपकी खुसी हमेशा बनी रहेगी तो इसलिए आपको हमेशा अपनी माइंड के अंदर जो भी आप अपनी लाइफ के अंदर चाहते हैं अगर आप अपनी लाइफ के अंदर खुसी चाहते हैं तो आप उसके बारे में आपको अपने माइंड के अंदर सोचना चाहिए तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे next chapter के बारे में जो है your subconscious mind and human relations यानि कि आप अपने subconscious mind की help से अपने relations को कैसे बहतर बना सकते हैं आपका subconscious mind बहुत ही ज़्यादा sensitive होता है इसलिए negative बाते आपके रिस्तों में कड़वाट पैदा कर सकते हैं दोस्तों आप सब conscious mind की help से अपने रिस्तों को बहुत ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी respect करें और आपसे प्यार करें तो आपको भी उनके बारे में ऐसा ही सोचना सुरू करना होगा अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज़्यत करें तो आपको भी लोगों की इज़्यत करनी होगी अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि लोग आपकी care करें आपकी बातों को समझे तो पहले आपको भी इनकी बातों को समझना सुरू करना होगा खुद को हमेशा negative लोग और news से हमेशा दूर रखे आपका mind कोई dust भी नहीं है दोस्तों कि इसमें कुछ भी डाला जाए हमेशा ऐसे books पड़े जो आपको अच्छा बनाए खुद से प्यार करना सिखाए तब ही आप दूसरों से प्यार कर पाओगे तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हमारे next chapter के बारे में जो है how to use your subconscious mind for forgiveness यानि कि आप अपने subconscious mind का लोगों को माफ करने के लिए कैसे कर सकते हैं हमें लोगों को माफ करना सीखना होगा दोस्तों अगर हम अपनी life में सुख शांती से जीना चाहते हैं तो हमें अपने haters को माफ करना सीखना हुगा क्योंकि जब आप किसी को माफ करते हैं तो आपके negative emotions positive में बदल जाते हैं दोस्तों और आप शांत महसूस करते हैं किसी भी विमार इनसान के लिए माफ करना दोई की तरह काम करता है दोस्तों आप सोचेंगे अब आप ये सोचेंगे कि आपको किसे माफ करना है सबसे पहले author कहते हैं कि आपको खुद को माफ करना है हम अपने ही मन में खुद की negative image बनाते हैं और हम उस negative image के कान खुद को बुरा महसूस करते हैं तो इसलिए सबसे पहले हमें खुद को माफ करना होगा तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे नेस चैप्टर के बारे में जो है मन में हमेशा युवा कैसे रही आपका सब कुंशेस माइंड कभी भी बूड़ा नहीं होता इस पर आपकी एज का कोई फरक नहीं पड़ता है दोस्तों धहरिये द्यालुता, सत्य विनमर्ता, सद्भान और प्रेम ऐसे गुण है जो आपको कभी भी बूड़ा होने नहीं देंगे आप अपने इन गुणों को अपने जीवन में लगातार फलने फूलने दे तो आप हमेशा युवा बने रहेंगे दोस्तों बुड़ापा बस आपकी सोच है ओथरेक वैक्ति के बारें बताते हैं जो अपने विचारों में ही बूड़ा हो गया था कुछ टाइम पहले ओथर लंदन में अपने दोस्त से मिलने गए थे जो की असी वरस के थे कुछ लोगों के लिए ये खुछी बनाने का टाइम होता है दोस्तों लेकिन दुर भागे से उनके दोस्त के साथ ऐसा बिलकुल भी नहीं था उसे देख करके मुझे गहरा सदमा लगा वो कमजोर दिखाई दे रहा था डोक्टर्स को भी दिखाने पर उसे कोई बिमारी नहीं थी दरसल वह वैकिन अपने विचारों में बूड़ा हो गया था उसे लगता था कि उसे कोई नहीं चाहता अब उसकी किसी को जरुवत नहीं है हम पैदा होते हैं बड़े होते हैं दोस्तों बूड़े होते हैं और मर जाते हैं बस यही खानी खतम हो जाती हैं उनकी बिमारी कारण उनकी जिंद्गी नहीं थी बलकि जिंद्गी को देखने का नजरिया था दोस्तों और वह अपने विचारों में बूड़ा हो गया था दोस्तों आप उतने ही युवा हैं दोस्तों जितने कि आप खुद को मानते हैं 84 साल की उमर में एक सर्जन जो सुबहा ओपरेशन करते हैं वो दोपैरों को मरीजों को देखते हैं और शाम को मेडिकल वेवेग्यानिक जनरल्स के लिए लिखते हैं उनका नजरिया था कि वे उतने ही उपयोगी हैं जितना कि वे खुद को समझता है और उतना ही युवा है जितना कि वे खुद को मानता है कुछ से कहें कि मैंने अभी तो अपना जिवन जीना सुरू किया हैं और मैं अपने हर दिन को भर पूर जी हुआ मैं अभी भी जवान हूँ आपका भारी वर्ड आपके इनिर वर्ड पर डिपेंड करते है दोस्तों इसलिए आप अपनी सोच को हमेशा जवान रखें तो आप हमेशा खुद का जवान महसूस करेंगे तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे नेस चैप्टर के बारे में जो है यानि कि डर भगाने के लिए अपने अवचेतन मन का उप्योग कैसे करें डर ही लोगों का सबसे बड़ा सत्रू है डर ही ऐस सफलता बिमारे और कमजोर मानवे समध्धों का काण है क्रोड़ लोग अतीत भविश्य और बुड़ा भी तता मोत के डर से डरते हैं डोक्त जोसेफ मर्फी बताती है कि कैसे उनके एक स्टूडेंट ने सटेज फिर को सबकॉश्यस माइंड की हेल्प से भगया वो लोगों के सामने जा करके बोलने से घबराता था उसने अपने डर पर विजय इस तरह से पाई वह कई दुनों तक शांत बैट करके खुद से कहता कि मैं इस डर पर विजय पाने वाला हूँ अभी मैं इस डर पर विजय पाल नुम्होर से बाहर आ जाऊँगा मैं confident हूँ और मुझे लोगों के सामने जा करके बोलने से डर नहीं लगता सभी मेरी तारिफ कर रही है इस तरह से अपने subconscious mind के help से stage fear को उसने दूर किया और उसमें एक सांधार speech दी और उस competition को जीत लिया लेकिन डर आपके दिमाग का एक विचार है दोस्तों इसका मतलब है कि आप अपने विचारों से ही डरती है किसी भी डर को बगाने का सबसे आसान तरीका होता है उसको face करना और आप ऐसा कर सकते हैं दोस्तों खुद पर विश्वास कीजिए अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो अब आपके लिएक assignment time है दोस्तों आपको करना बस ये है कि आपको comment box में जा करके लिखना है कि आप आने वाले 7 दिनों के अंदर किस तरह से अपने subconscious mind के power का यूज़ करने वाले है वो 7 दिनों के बाद वापिस आ करके आपको फिर से comment करना है कि क्या आप अपने subconscious mind के power का यूज़ कर पाए क्या आपने subconscious mind के power को समझ लिया है ताकि इन future आपके comments लोगों को inspire कर सके दोस्तों हम आपके feedback का इंतजार करते रहेंगे इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों आप हमेशा खुश रहे है खुशियां बाठते रहे हैं दोस्तों लभी ओल दोस्तों जहें जहें